उत्तर पूर्वी जिला थाना भजनपुरा इलाके में तेरह अक्टूबर की रात पालतू बेबी डॉग को लेकर हुए झगड़े में मामला इतना बढ़ गया कि आरोपियों ने धुंधाधार फायरिंग शुरू कर दी। इस घटना में पीड़ित व उसका बेटा तथा पड़ोसी सहित कई लोग घायल हो गए। पुलिस ने मौके पर पहुंच घायलों को अस्पताल पहुंचाया। दरअसल मामला तेरह अक्टूबर की रात करीब साढ़े ग्यारह बजे का बताया जा रहा है, जहां भजनपुरा थाना अंतर्गत उत्तरी घोंडा सुभाष विहार की गली नंबर दस सुभाष विहार में रहने वाले संतोष कुमार का बड़ा बेटा हेमंत अपने घर के पालतू बेबी डॉग को गली में घुमा रहा था। वहां उनकी पिछली गली में रहने वाले दो युवकों में से एक ने बेबी डॉग को लात मार। हेमंत ने उनसे मना किया। इस बात पर आपस में कहा सुनी हुई और मामला इतना बढ़ गया कि उन लड़कों ने और लोग बुलाकर फायरिंग शुरू कर दी। कई राउंड गोलियां चली। गोलियों की आवाज सुनकर पड़ोसी संजय बाहर निकलकर आए। उन्होंने उन्हें समझाने की कोशिश की तो उनके भी सीने में गोली मार दी। पीड़ित संतोष कुमार व बेटे की गोली अस्पताल में ऑपरेशन के बाद निकाल दी, मगर पड़ोसी संजय कुमार के सीने में लगी गोली अभी तक नहीं निकल पाई है। वह गंभीर हालत में अस्पताल में ही भर्ती है। इस मामले में घोंडा विधानसभा विधायक अजय महावर पीड़ित परिजनों से मिलने पहुंचे। उन्होंने इस मामले पर क्या कहा, आप खुद सुनिए।
कुछ लोग यहाँ नए आए हैं delhi छः के। मुझे लगता है कि वो काफ़ी उग्र और अराजक तत्व हैं। छोटी सी बात को उन्होंने बड़ा बना कर कर इस प्रकार अंधाधुंध फायरिंग की है कि उसमें काफ़ी लोग इंजर्ड हो गए हैं और एक ज़िंदगी और मौत से जूझ रहा है। मैं delhi पुलिस से, यहाँ के थाना अध्यक्ष से ये कहना चाहता हूँ, तुरंत एक्शन होना चाहिए इस पर और गिरफ्तारी तेज हो, हथियार रिकवर हो और उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, क्योंकि मैं इस मुद्दे को छोड़ने वाला नहीं हूँ। इस प्रकार के लोगों से ज़िंदगी से खेलने वाले लोग समाज में बाहर खुले नहीं घूमने चाहिए, उनकी जगह जेल में है और वो जेल में होने चाहिए। के साथ राउंड फायरिंग का पता लगा है, काफ़ी खोखे और जिंदा कारतूस भी मिला है और जैसा सूत्रों से पता है, पता लगा है कि नाइन एम एम की रिवॉल्वर से ये गोलियां चली हैं और एक ही परिवार के ये बाप बेटे संतोष जी के सामने मैं आया हूँ उनके परिवार का हालचाल पूछने। ये खुद और इनके बेटे सब इंजर्ड हैं। इनके सामने वाले संजय हैं, उनके यहाँ छाती में गोली धसी हुई है, वो ज़िंदगी और मौत से अभी जूझ रहे हैं। इस प्रकार से अराजक तत्व यहाँ पर खुलेआम नंगा नाच करने का प्रयास कर रहे हैं, पर ये हम होने नहीं देंगे। निश्चित रूप से इस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई का संज्ञान लिया जाएगा।
मात्र कुत्ते के बच्चे पर इन्होंने इतना बड़ा बवाल मचा के सीधे उसके मालिक पर गोलियां चलाना, ये तो इसका मतलब भरे हुए अराजक हैं ये लोग। और ये हमेशा दंगा फसाद करने की कोशिश थी इनकी। संतोष जी के गोली लगी, इनके घर पर आके गोली लगी, सामने वाले पड़ोसी के संजय के बिल्कुल ये जश्न में गोली लगी।
जग प्रवेश चंद हॉस्पिटल संतोष के फ़ोन आने के बाद पहुंच गया था और हम रात भर राम मनोहर लोहिया अस्पताल में इसको लड़के को लेके घूमते रहे। कभी जो है एक्सरा कराने, कभी गोली कितनी गहराई में, कितनी कहाँ पर है। ऐसे लोगों को पुलिस में अंदर होना चाहिए। पुलिस देख रही है अभी और गिरफ्तार किए नहीं किए मुझे नहीं पता। एक बुढ़ा जरूर की गिरफ्तार किया जो मकान मालिक है, उसके लड़के और दामाद और ये लोग जितने आए थे गोली चलाते हुए लगभग पचास मीटर तक अंदर गोली चलाते हुए आए हैं और छः सात राउंड मैंने रात को देखा है। पुलिस लगा के कोड़े और निशान लगा गई है कि यहाँ ये गोली है कि यहाँ गोली है। इसकी घर में दरवाजे पे भी दो छर्रे लगे हुए हैं, वो बारह बोर का इंगित करते हैं। इसका मतलब पुलिस को तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए और गिरफ्तार करने चाहिए।
तस्वीरों में ये पीड़ित का मकान है और मकान की दीवारों पर गोलियों के निशान दिखाई दे रहे हैं। संतोष कुमार ने बताया कि मामूली बात पर इतनी बड़ी वारदात होना बहुत दुखद है। यह तस्वीरें गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती संजय कुमार की है। संजय के परिजनों से मिलते विधायक उनको सांत्वना दी। उधर पीड़ित संतोष कुमार ने विधायक अजय महावर को आप बीती सारी घटना बताई, जो कि सी सी टी वी में भी कैद हो गई।
मामला बहुत मामूली से था, बस मेरे घर में एक हमारा पपी है, पग है, डॉगी, उसको बड़ा बेटा उधर पीछे घुमा रहा था, तो घुमाते टाइम उसको जो अपराधी हैं उसने एक लात मारी, किक कर दिया उसको। तो बेटे ने उसका विरोध किया कि भाई जो हमारा ये फैमिली मेम्बर है और इसको तूने क्यों मारा है। बस इसी बात पे वो भड़क गए और पूरा झगड़ा शुरू कर दिया उन लोगों ने। और जिन लोगों के नाम दर्ज रिपोर्ट है वो लोग यहाँ रिवॉल्वर लेके आ गए मेरे घर के ठीक सामने, मेरे गेट पे खड़े होके मुश्किल से दो मीटर दूर से उन्होंने गोलीबारी की मेरे घर के अंदर। पूरा छः सात राउंड गोली चलाई है उन लोगों ने। एक गोली मुझे मेरी जांघ में लगी, एक ये मेरा बेटा है प्रभात, प्रभात को मेरे एक गोली आर पार हो गई है हिप पे, और दो छर्रे कमर में लगे हैं। और मेरे पड़ोसी हैं संजय, वो भी बेचारे उस टाइम देख रहे थे कि भाई कैसा किससे झगड़ा हो रहा है। तो एक गोली उनको बिल्कुल सीने के बीचों बीच में लगी है और एक बाजू में गोली लगी उनको। तो अभी वो स्थिति जो है अच्छी नहीं है लड़के की, आर एम एल में भर्ती है। मेरा ऑपरेशन होकर गोली निकाल दी गई है, एफ I R दर्ज हो गई है, मगर गिरफ्तारी नहीं हुई है। जो एक बुजुर्ग था वो घर से भागा ही नहीं था तो उसे तो पुलिस ले गई, मगर बाकी के तीन लोग और अन्य जो भी जो दो तीन चार जो भी थे उनको कहीं से किसी को गिरफ्तार नहीं किया है। ना ही जो मुझे पता है इस तरह का कि पुलिस कहीं रेड कर रही है या दबिश दे रही है, ऐसा मुझे पता नहीं कुछ भी।
सर बाहर लड़ाई हो रही थी बराबर में ही, तो ऐसे वो पूछने चले गए उनको, उधर से पीछे से एफ आर आई हो गई। हमें नहीं पता क्या था क्या नहीं, लेकिन उन्होंने सबको लपेटे में लिया, पूरी गली को, जो भी कहीं दिख रहा है ऐसे मारे चले गए वो गोलियाँ।
उसमें मेरे हस्बैंड आ गए लपेटे में और दो जने उनके भी लगे हैं, जो जिनका लड़ाई थी उनके भी लगे दो जनों के जी। हस्बैंड की तो बहुत बुरी हालत है, एक तो छाती में लगी है और एक यहाँ पे लगी है जी, जी बाजू पे, और चार गोली एक बेटे के लगी है उनके के, और एक गोली भाई साहब के लगी। देख पाई, मुझे चक्कर आ गए थे, मैं नहीं देख पाई। मुझे तो उसके पापा की पता चली, मैं तो उसी टाइम मैं तो बेहोश हो गई थी, मैं नहीं देख पाई पूरी। लेकिन बाद में जब देखे ना औरों को भी जाते हुए और ये आए तो खून में लथपथ थे सब। आई थी कल, मीडिया वाले भी आए थे, पुलिस भी आई थी, परसों भी आई थी, रोज़ आ रही है पुलिस तो।
पुलिस की माने तो उन्होंने मामला दर्ज कर आरोपी के पिता को गिरफ्तार कर लिया है और बाकी आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है। लेकिन पीड़ित परिजन पुलिस की कार्रवाई से अभी भी संतुष्ट नहीं है। उनका कहना है कि पुलिस को जल्दी जल्दी आरोपियों को गिरफ्तार करना चाहिए। योगेश कुमार, Tej Nigahen, delhi.